Hello everyone and welcome to my channel. देखिए BPSC के जो 150 क्वेश्चंस आते हैं उसमें टॉप पे हिस्ट्री, फिर करंट अफेयर्स, फिर साइंस, फिर बिहार स्पेशल का सेक्शन आता है। तो उस बिहार स्पेशल सेक्शन के लिए मैंने टॉप 1151 वन लाइनर्स की सीरीज स्टार्ट की थी, जिसमें ये पार्ट एट होगा। इससे पहले मैंने सात पार्ट्स कवर कर रखे हैं, वो आपको आई बटन पे जो प्लेलिस्ट दिख रहा है उसमें टोटल सात पार्ट्स दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं अगर चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो। इस लेक्चर में हम बिहार इकोनॉमिक सर्वे 2021-22, साथ में India state of forest report, one स्थिति रिपोर्ट जो 2021 में आई थी उसको देखेंगे। उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स को इस वीडियो में मैंने डाला जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है सिक्सटी सेवन्थ BPSC री एग्जामिनेशन के लिए। देखिए, I hope आप GSDP, NSDP, per capita income, inflation rate, constant price, current price, इन सभी चीज़ों से वाकिफ़ होंगे, या एक बार आप रिवीजन कर लीजिए बेसिक कंसेप्ट्स इकोनॉमी की, ताकि आपको जो है इकोनॉमिक सर्वे समझने में या वन लाइनर्स याद करने में काफ़ी आसानी हो। 452 देखिए, सबसे पहला 2021 में बेसिकली जो इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 था, इसको तारकेश्वर प्रसाद सिंह ने 25 फरवरी 2022 को प्रस्तुत किया था। ये बिहार का सोलहवां बिहार इकोनॉमिक सर्वे है। आप बताइए कि सबसे पहला इकोनॉमिक सर्वे कब पेश किया गया था, ये आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। देखिए, तो 21-22 में 20-21 का जो डेटा दे रखा है उन्होंने कि बिहार की जो इकोनॉमी है वो 2.5% से ग्रो की है, मतलब वृद्धि दर जो है क्या 2.5%। वहीं राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था जो है वो 7.25 से वो घटा है, मतलब श्रैंक किया था ग्रोथ रेट में। 19-20 का भी डेटा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप देखिए दिसंबर 2020 में छियासठवीं BPSC का एग्जामिनेशन हुआ था, उसके बाद से अभी तक कोई एग्जामिनेशन नहीं हुआ है, तो हो सकता है वो 20-21 के बदले 19-20 का पूछ ले। एक दो डेटा ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सारा इकोनॉमिक सर्वे इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये सब डेटा जो है आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, आप ध्यान में रखेंगे। 19-20 में बस आप एक याद कर लीजिए कि ग्रोथ रेट जो था वो 7.41% था, वही इंडियन इकोनॉमी की 4.04%, ये दोनों आप ध्यान में रखेंगे। 20-21 में GSDP gross state domestic product अगर हम बिहार की बात करें तो 618.63 थाउजेंड करोड़ थी करंट प्राइसेस पे। वहीं अगर कांस्टेंट प्राइस का किस पे कैलकुलेट की जाती है तो 2011-12 के प्राइस पे कैलकुलेट की जाएगी, तो 419.88। आप कमेंट सेक्शन में मुझे बचा बता सकते हैं अगर आपका बेसिक कंसेप्ट क्लियर है तो कि करंट प्राइसेस पे क्यों ज़्यादा हुआ है और कांस्टेंट प्राइसेस पे जीएसडीपी कम क्यों है। वहीं नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट की बात करें, जिसको हिंदी में निवल राज्य घरेलू उत्पाद कहते हैं, इसमें जो 2020-21 का डेटा है वो करंट प्राइसेस पे बिहार का एनएसडीपी 566.47 थाउजेंड करोड़ और कांस्टेंट पे 379.55 थाउजेंड करोड़ है। ये डेटा, चारों डेटा इंपॉर्टेंट है। पर कैपिटा जीएसडीपी की हम बात करें तो कांस्टेंट प्राइस पे ये था 34,314, वहीं 19-20 में जो था वो 33,379 था। करंट प्राइस ये वाला डाटा भी आप याद रखेंगे कि 50,555 और ग्रोथ रेट ध्यान में रखेंगे कि 19-20 और 20-21 के बीच में जो पर कैपिटा जीएसडीपी है उसका ग्रोथ रेट 2.5% रहा था।
देखिए एनुअल रियल ग्रोथ रेट की बात करें जीएसडीपी की, अब बिहार की लास्ट पाँच सालों में तो सात दशमलव पाँच परसेंट रहा है। ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। पर कैपिटा एनएसडीपी की बात करते हैं, पर कैपिटा जीएसडीपी की बात हमने कर ली, अब एनएसडीपी की बात करते हैं तो ये कांस्टेंट प्राइस पे ये thirty one thousand seventeen rupees था। बीस इक्कीस में बात करें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वन लाइनर है, आप ध्यान में रखेंगे कि सिर्फ बिहार और तमिलनाडु ने पर कैपिटा एनएसडीपी में इंक्रीमेंट एक्सपीरियंस किया है। मतलब सिर्फ बिहार और तमिलनाडु में जो है पर कैपिटा एनएसडीपी इंक्रीज हुआ है, बस दो राज्यों में। नेशन का एवरेज देखें तो 86,659 है बीस इक्कीस में, यानी बिहार का जो पर कैपिटा एनएसडीपी है वो इंडिया के एनएसडीपी का मात्र 35.8 परसेंट है। ये भी आप ध्यान में रखेंगे, सभी सर्वे से लिया हुआ डेटा है और इम्पॉर्टेंट है। सेक्टरल ग्रोथ रेट की बात कर ले तो ये हम एक स्पैन में देख रहे हैं कि मतलब 2012-13 से लेके 20-21 तक, यहाँ पे थर्टी है, टाइपिंग एरर है। यहाँ इसमें क्या है कि जो आप पढ़ते हो ये प्राथमिक क्षेत्र हुआ, द्वितीयक क्षेत्र या तृतीयक, प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्शियरी सेक्टर। तो प्राइमरी सेक्टर का जो ग्रोथ, ग्रोथ रेट रहा है 2012 से लेकर 2020 तक के बीच में, ये एवरेज ग्रोथ रेट है, ये 2.3 परसेंट रहा है प्राइमरी सेक्टर का, और इंडिया का कितना रहा है 3.2 परसेंट। बट सेकेंडरी और टर्शियरी में आप देखेंगे कि बिहार का जो ग्रोथ रेट रहा है, एवरेज ग्रोथ रेट इस ड्यूरेशन के दौरान, ये 6.4, इंडिया का 4, मतलब Bihar as compare to India secondary sector ज़्यादा अच्छा ग्रो किया है। टर्शियरी सेक्टर में 6.7 परसेंट, इंडिया में 6.2 परसेंट। ये सारे डेटा एक बार आप इसको दो तीन बार आप देख लीजिएगा, साथ में पीडीएफ में टेलीग्राम ग्रुप में आपको डाल दूंगा, वहां से लेके आप रिवाइज कर लीजिएगा। लास्ट सेवन डेज में जितने भी पीडीएफ है सभी टेलीग्राम ग्रुप में आप जो कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम है आप जाके ज्वाइन कर लीजिए। बिहार से रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज हैं मैंने कराए हैं, लगभग 200 प्लस है, उसको आप 200 M S M C Q नहीं माने, वो लगभग छः सात सौ एम सी क्यू है। बस इस तरीके से फ्रेम किया गया है जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे अब हम कंट्रीब्यूशन की बात कर लेते हैं। ये जो ग्राफ है वो इकोनॉमिक सर्वे का ही है कि 2016-17 का है और ये कंपैरिजन किया गया है 2020-21 में। तो ग्रॉस स्टेट वैल्यू एडेड में प्राइमरी सेक्टर का जो कंट्रीब्यूशन योगदान रहा है वो 19.2 परसेंट रहा है, सेकेंडरी सेक्टर का 19.5 और टर्शियरी का 61.2 परसेंट। ये तीनों डेटा आप ध्यान रखेंगे, प्राइमरी 19.2, सेकेंडरी 19.5, 61.2। बेसिकली देखेंगे कि लास्ट पाँच सालों में क्या हुआ है कि ये प्राइमरी में आप देखेंगे तो ये घटा है, सेकेंडरी में देखेंगे तो घटा है और टर्शियरी में बढ़ा है। ये आप ध्यान में रख सकते हैं।
Now we move on to the 462 देखिए हाईएस्ट पर कैपिटा जीडीपी भी, which means इसका मतलब हुआ ग्रॉस डिस्ट्रिक्ट डोमेस्टिक प्रोडक्ट में टॉप पे कौन रहा है तो पटना 1.31 लाख 19-20 का ये डेटा है। लोएस्ट की बात करें तो शिवहर 0.19 लाख, ये भी ध्यान में रखेंगे। ओवरऑल इन्फ्लेशन रेट की बात करें महंगाई का, तो ये आप ध्यान में रखेंगे कि बिहार का जो है सितंबर 2020 से सितंबर 2021 के बीच 3.1% रहा है। वहीं इंडिया की बात करें तो 4.4% रहा है। और हाईएस्ट इन्फ्लेशन रेट जो है महाराष्ट्र में, मतलब सर्वाधिक मुद्रा मुद्रा स्फीति दर जो था वो महाराष्ट्र में था 5.8%। बेसिकली ये जो मैंने ग्राफ यहाँ पे ये चार्ट है इसमें आप देख सकते हैं कि ओवरऑल अगर टॉप टू की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पटना, बेगूसराय, बॉटम में देखेंगे तो शिवहर, अररिया, किस पे पर कैपिटा इनकम पे। पेट्रोल कंजम्पशन पे देखेंगे तो अगर नॉर्थ बिहार का कंपैरिजन किया है, साउथ बिहार का उन्होंने किया है, फिर ओवरऑल किया है, तो पेट्रोल के अगर हम इसको बेसिस मानते हैं तो पटना, मुजफ्फरपुर, बांका, शिवहर। बट ये वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये एक बार आप देख लीजिएगा नीचे वाला। पर कैपिटा इनकम में पटना, बेगूसराय और बॉटम में सबसे नीचे में शिवहर और अररिया, ये दोनों आप ध्यान में रखेंगे। फर्स्ट चैप्टर इकोनॉमिक सर्वे से जो है इतने डेटा इंपॉर्टेंट थे, इससे ज़्यादा कुछ उसमें नहीं दिया गया है, बस ये तीन स्लाइड उसके लिए था। अब हम India state of forest report जो है देखते हैं। वन स्थिति रिपोर्ट जो है हर एक दो साल पे आती है। बाई एनुअल और बाई एनुअल के बीच जो डिफरेंस है वो आप समझ लीजिएगा कि मतलब बाई एनुअल का मतलब वो हर एक दो साल पे एक बार। तो ये सेवनटीन्थ एडिशन था, सब पहला एडिशन इसका 1987 फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया जिसका हेडक्वार्टर देहरादून है, इसके द्वारा पब्लिश की जाती है। अब हम बिहार से रिलेटेड सिर्फ डेटा देख रहे हैं, इसमें इंडिया का कोई डेटा नहीं है, सिर्फ बिहार का डेटा है। फॉरेस्ट कवर की बात करते हैं, वनावरण जिसको बोलते हैं, कि ये seven three eight zero point seven nine square kilometre रहा है। टोटल जियोग्राफिकल एरिया बिहार का आपने याद किया होगा ninety four thousand one sixty three square kilometre. अगर आप डिवाइड करेंगे seven three eight zero upon nine four one six three into hundred तो is equal to seven point eight four आएगा आपको। ये आप ध्यान में रखेंगे कि अगर सिर्फ फॉरेस्ट कवर पूछा जाए तो सेवन पॉइंट एट फोर। और लास्ट रिपोर्ट, मतलब लास्ट रिपोर्ट इसका दो साल पहले आया होगा उन्नीस से, फॉरेस्ट कवर सिर्फ 75 स्क्वायर किलोमीटर बढ़ा है, मतलब बढ़ा है, घटा नहीं है। Tree cover two three four one square kilometre है, इसको भी फिर अपॉन बिहार का एरिया करेंगे तो 2.48 आएगा। तो फॉरेस्ट कवर इतना है और ट्री कवर इतना है, ये दोनों आप ध्यान में रखेंगे। तो ट्री कवर जो है वो 338 स्क्वायर किलोमीटर पिछले रिपोर्ट से बढ़ा है, ये भी ध्यान रखेंगे। अब total forest plus tree cover, वनावरण प्लस वृक्षावरण, ये कितना हो गया nine seven two two is equal to देख सकते हैं 10.32% of the total geographical area, 9722 upon 94163 into hundred करेंगे तो 10.32 आएगा। तो अगर दोनों के इंक्रीमेंट की बात कर ले कि 19 से कितना बढ़ा तो 413 स्क्वायर किलोमीटर। अब देखिए फॉरेस्ट में सबसे ज़्यादा वृद्धि जो हुई है वो बांका जिले में हुई है। बांका डिस्ट्रिक्ट, मंदार पर्वत, ओडनी डैम सभी आप ध्यान में रखे होंगे। इसमें 16.21 स्क्वायर किलोमीटर। मिनिमम अगर इंक्रीमेंट की बात करें तो कैमूर डिस्ट्रिक्ट में 4.83 square kilometre from last report. सभी जो कंपैरिजन कर रहे हैं कि सबसे ज़्यादा वृद्धि कहाँ हुआ, बांका जिले में इतना, और सबसे कम कैमूर में लास्ट रिपोर्ट 2019 से। अब देखिए ये जो हमारा फॉरेस्ट कवर था 7.84%, अगर इसको हम डिवाइड करेंगे तो देखिए VDF very dense forest, MDF moderate dense forest और ओपन फॉरेस्ट। हिंदी माध्यम में इसको क्या बोलते हैं कि घने, मतलब सब सर्वाधिक घने जो वन हुए, फिर उससे कम वाले और फिर ओपन खुले वन। तो इसमें जो शेयर है वो सबसे ज़्यादा ओपन फॉरेस्ट का है, ये आप ध्यान में रखेंगे। अभी एक चार्ट के माध्यम से मैं आपको इसको दिखा रहा हूँ। देखिए जैसे ये अगर 7.84% जो है टोटल फॉरेस्ट कवर, उसकी बात उसको अगर हम इसमें डिवाइड करें तो वीडीएफ जो है मात्र 4% है, एमडीएफ 45% है और ओपन फॉरेस्ट खुले वन जो है सबसे ज़्यादा है, सर्वाधिक है, ये आप ध्यान में रखेंगे। अगर रैंकिंग या कुछ भी दिया हो तो ओपन फॉरेस्ट, एमडीएफ, फिर वीडीएफ। एक इंपॉर्टेंट डेटा और इससे इंपॉर्टेंट आपको आपको देखने को मिलेगा आगे। देखिए एरिया वाइज फिर डिस्ट्रिक्ट रैंकिंग कर लेते हैं कि सर्वाधिक किधर है, तो कैमूर डिस्ट्रिक्ट में, उसके बाद वेस्ट चंपारण, फिर रोहतास। कैमूर, वेस्ट चंपारण, रोहतास, तीनों डेटा आप ध्यान में रखेंगे। ये डेटा नहीं पूछेगा मोस्टली, अगर पूछना होता है तो कैमूर पूछता है, वेस्ट चंपारण पूछेगा, रोहतास पूछेगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड। अगर कम की बात करें तो सबसे न्यूनतम कहाँ पे है, शेखपुरा में 1.19 स्क्वायर किलोमीटर, उससे ज़्यादा थोड़ा सा अरवल, फिर जहानाबाद। ये तीन तीन डिस्ट्रिक्ट्स आप ध्यान में रखेंगे। अगर हम एरिया की बात करते हैं कि किसी जिले में कितना फॉरेस्ट है अपॉन उस जिले का एरिया इंटू हंड्रेड परसेंटेज में निकालेंगे तो उसमें कैमूर टॉप पे है, बट सेकंड में वेस्ट चंपारण नहीं है, क्योंकि यहाँ पे देखिए वेस्ट चंपारण का एरिया ज़्यादा होगा एज कंपेयर टू जमुई, तो डिवाइड जब करेंगे तो फिर वहाँ पे वो कम हो जाएगा। इसलिए ये चीज़ आप यहाँ पे ध्यान में रखेंगे कि कैमूर तो फर्स्ट में है ही, बट सेकंड में क्या है जमुई और थर्ड में नवादा, यहाँ रोहतास और वेस्ट चंपारण नहीं है एरिया में, ये आप ध्यान में रखेंगे। लीस्ट की बात करेंगे तो सबसे कम पे शेखपुरा तो है ही, बट सेकंड थर्ड में यहाँ पे देखिए बक्सर और सिवान सेकंड पे हो गया, लास्ट थर्ड में क्या है गोपालगंज। तो ये इतने डेटा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कार्बन स्टॉक की बात कर लें तो बिहार में 56.88 मिलियन टन है, जो कि इंडिया का जो कार्बन स्टॉक है उसका 0.79% है।
उन्नीस में क्या था कि 55.24 मिलियन टन्स था। ये कार्बन स्टॉक है। कैटल पॉपुलेशन की बात करें तो 32.93 मिलियन बिहार में रहा है। अब ये इंपॉर्टेंट डेटा है। देखिए, हमने बात की थी पिछले में कि ये रहा आपका M D F forty five percent, V D F four percent और ओपन फॉरेस्ट 51%। तो सबसे ज़्यादा जो वी डी एफ है वो वेस्ट चंपारण में है, मतलब सर्वाधिक जो घने वाले वन होते हैं वो वेस्ट चंपारण में है, और ओपन खुले वन की बात करें तो ये कैमूर में है। ऐसा चैप्टर 13 का जो डेटा है उसमें भी दिया गया है। चैप्टर 13 को हम देख रहे हैं आर्थिक सर्वेक्षण का। देखिए ये है चैप्टर 13, इसका हेडिंग है environment, climate change and disaster management, आपदा प्रबंधन, जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण। देखिए तो इसमें 20-21 में क्या है कि फॉरेस्ट एंड लॉगिंग का जो कंट्रीब्यूशन है एग्रीकल्चर जीएसडीपी में वो 7.9% रहा है। ये डेटा आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए कि 20-21 में जो टोटल एनुअल रेनफॉल रहा है बिहार का वो 1385 एम एम, 1385 एम एम, ये आप ध्यान में रखेंगे। किशनगंज में सबसे सर्वाधिक बारिश हुई है वो है 2765 एम एम, फिर सुपौल, फिर वेस्ट चंपारण। सेकंड थर्ड भी थोड़ा ध्यान में रखेंगे। सबसे कम बारिश जो हुई है वो अरवल जिले में हुई है, 769 एम एम। अब एक डेटा क्या है इंपॉर्टेंट, देखिए कि बिहार का जो एवरेज है वो 1385 है, तो 38 में से 18 जिले ऐसे हैं जहां पे स्टेट का जो एवरेज रेनफॉल है मतलब तेरह सौ पचासी एम एम से ज़्यादा हुए, मतलब 18 जिले में इससे ज़्यादा हुए हैं, बाकी के 20 जिले में इससे कम हुए हैं। ये आप डेटा ध्यान में रखिएगा। बिहार का एक इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है जल जीवन हरियाली मिशन। आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि वो कब लॉन्च किया गया था। इसका टारगेट था 2020-21 में कि 2.51 करोड़ जो है हम ट्री प्लांट करेंगे। हमने टारगेट से ज़्यादा 3.92 करोड़ जो है ट्री प्लांट किया था। 21-22 का जो हमारा टारगेट है वो 5 करोड़ का है, ये आप ध्यान में रखेंगे। नेचर सफारी ऑफ राजगीर, इसको इनॉग्रेट किया था 26 मार्च 2021 को माननीय मुख्यमंत्री के द्वारा ये इनॉग्रेशन हुआ था। राजगीर जू सफारी भी है, ये भी आप यहाँ पे ध्यान में रखेंगे। देखिए एक एप्लीकेशन है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं पहले भी, बट इस चैप्टर में दिया है इसलिए हम इसको डिस्कस कर रहे हैं। वो है इंद्रवज्र ऐप। ये थंडर स्टॉर्म्स की अर्ली वार्निंग देगा, 40 मिनट पहले बता देगा, इसलिए ये ऐप ध्यान में रखेंगे। अब एवरेज टेम्परेचर की बात करते हैं, औसत तापमान का, कि 2011-12 से लेकर 20-21 तक जो एवरेज टेम्परेचर रहा है वो 23.5 परसेंट डिग्री सेल्सियस रहा है। लोएस्ट की बात करें तो 1.1 डिग्री सेल्सियस 2013-14 में था, सबसे कम जो तापमान था ये 2013-14 में 1.1, ये डेटा इंपॉर्टेंट है।
अब आते हैं 484 पे। देखिए बिहार का टोटल जियोग्राफिकल एरिया 94,163 स्क्वायर किलोमीटर है, तो इसमें से क्या है कि 13,746 जो स्क्वायर किलोमीटर है वो फॉरेस्ट फायर, मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं कि it is prone to the forest fire है ये। उसके बाद क्या है कि सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट फायर जो है आपको मुंगेर जिले में सर्वे के अनुसार जो है पाया गया था। बिहार स्टेट वेटलैंड बोर्ड इसको 2020 में स्टैब्लिश किया गया था। मैं यहाँ एक चीज़ बताना आपको चाहूँगा कि अभी जैसे कि बहुत सारे न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स हर जगह क्या दिया गया है कि रामसर साइट जो है कंवरताल वेटलैंड जो बिहार का एकमात्र रामसर साइट है वो उनतालीसवां रामसर साइट है इंडिया का, बट इकोनॉमिक सर्वे इक्कीस बाईस में वो अड़तीसवां लिखा है। तो थोड़ा ये कंफ्यूजिंग है कि इकोनॉमिक सर्वे जो हमारे बिहार का ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है वो उसको थर्टी एट बता रहा है, बाकी हर जगह थर्टी नाइन्थ बताया जा रहा है, ये आप ध्यान में रखेंगे। पंद्रह से लेकर सत्रह जनवरी 2021 बिहार का पहला first bird festival Kalrav Naginakti bird sanctuary Jamui, ये उस चैप्टर का इसलिए मैंने इसको मेंशन कराया। हम लोग पहले भी देख चुके हैं कि सेकंड वाला कदवा दियारा Bhagalpur. National dolphin research centre Patna university में इनॉग्रेशन हुआ था माननीय मुख्यमंत्री के द्वारा। ये रिसर्च करेगा डॉल्फिन के जेनेटिक्स पे, ये भी हम लोग कर चुके हैं, बट चूंकि दिया है इसलिए मैंने फिर से वन लाइनर यहाँ पे मेंशन करा है। देखिए बीस इक्कीस में एक महावीर बायोडाइवर्सिटी पार्क जो है वो इनॉग्रेट किया गया था जमुई डिस्ट्रिक्ट में, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए रूटीन सोर्सेज में बहुत जगह मिसिंग है ये, बट ये ध्यान में रखिए कि महावीर बायोडाइवर्सिटी पार्क जो है जमुई जिले में इसका इनॉग्रेशन किया गया था। अब ग्राउंड वाटर कंटामिनेशन की बात करते हैं। भूजल के अंदर जो भी मतलब आर्सेनिक कंटामिनेशन हुआ या फिर आयरन फ्लोराइड, इसमें क्या है कि चालीस चौदह ऐसे जिले हैं जिसमें आर्सेनिक कंटामिनेशन है, इलेवन डिस्ट्रिक्ट्स जिसमें आयरन कंटामिनेशन है वाटर में, और फ्लोराइड कंटामिनेशन भी इलेवन डिस्ट्रिक्ट्स में है। इसका हम एक चार्ट देख लेते हैं। देखिए ये है कि आर्सेनिक से प्रभावित जो कहाँ का भूजल है, ये देखिए बेगूसराय, भागलपुर, भोजपुर, बक्सर, दरभंगा, कटिहार, टोटल चौदह जिले हैं जो आर्सेनिक से कंटामिनेटेड हैं। वहाँ फ्लोराइड वाले इलेवन डिस्ट्रिक्ट और आयरन वाले भी इलेवन डिस्ट्रिक्ट। तो ये तीनों डेटा आप ध्यान में रखेंगे। ये मैप है, मैप को आप प्रैक्टिस फिर से एक बार कर लीजिएगा। Now we move on to the next. देखिए 491 बिहार सरकार की क्लीनर फ्यूल पॉलिसी है, 2019 में आई थी, तो ये ईयर इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इसके अनुसार आपको जो भी थ्री मतलब थ्री व्हीलर्स थे उनको वन टाइम सब्सिडी दी जा रही थी कि आप सीएनजी में इसको रिप्लेस कर लीजिए। फोर्टी थाउजेंड रुपीज है, ये ध्यान में रखिएगा। बिहार गवर्नमेंट का disaster risk reduction road map है, इसका जो ड्यूरेशन है वो 2015 से 30 तक है, ये आप ध्यान में रखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
देखिए, Bihar state disaster management authority, इसको डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के अंतर्गत स्थापित किया गया था। मतलब establish, it was established under DM act 2005। और स्थापना कब किया गया था ये इंपॉर्टेंट है। क्या 2005 में ही? जैसे नेशनल लेवल पे एनडीएमए होता है, वैसे स्टेट लेवल पे एसडीएमए होता है, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। उसी तरह बिहार में क्या होगा, Bihar state disaster management authority. तो ये 6 नवंबर 2007 को इसका स्थापना हुआ है। सीएम इसके चेयरमैन होते हैं स्टेट लेवल पे और नेशनल लेवल पे पीएम होते हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा, पूछा जाएगा। Bihar एसडीएमए प्लस एनआईटी पटना ने इंडिया की पहली अर्थक्वेक सेफ्टी क्लिनिक स्टार्ट की थी, ये आप ध्यान में रखिएगा। बिहार का वर्स्ट अर्थक्वेक कब आया था? 15 जनवरी 1934। और सबसे फ्लड से रिलेटेड जो वर्स्ट एक तरह के फ्लड है वो 2008 का कोसी फ्लड था। वाइस चेयरमैन जो अभी एसडीएमए के हैं उदयकांत मिश्रा। और कुछ इनिशिएटिव्स है उसको ध्यान में रखेंगे कि भूकंप जो सप्ताह होता है, अर्थक्वेक सेफ्टी वीक होती है, वो 15 से इक्कीस जनवरी तक होती है, हर एक साल मनाया जाता है, वो इसी एसडीएमए के द्वारा। देखिए ये है एसडीएमए से रिलेटेड, ये आप जाके एक बार वेबसाइट पे भी विजिट कर सकते हो, पढ़ सकते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। Bihar state disaster management authority, Bihar राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण। इसमें एक चीज़ आपको मैं बताना भूल गया, ये आप ध्यान में रखेंगे। देखिए टोटल 38 जिले में से 8 जिले ऐसे हैं जो सिस्मिक जोन 5 में आता है, जिसमें से 2 जिला जो है मधुबनी और सुपौल, वो कंप्लीटली सिस्मिक जोन 5 में आता है। बाकी जो 24 जिले हैं वो सिस्मिक जोन 4 और 6 जिले सिस्मिक जोन 3 में आती है। बट इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप ये ध्यान रखें कि मधुबनी और सुपौल जो है कंप्लीटली सिस्मिक जोन 5 में आता है। बस ऐसा है कि जिले का कुछ पार्ट कोई किसी और जोन में आ रहा है, इसलिए कहा गया है कि मल्टीपल सिस्मिक जोन्स में बहुत सारे जिले आते हैं। 1934 का वर्स्ट अर्थक्वेक था, ये आप ध्यान रखेंगे, जिसमें 10,000 से ऊपर लोगों ने अपनी जान गंवाई थी। ये वेबसाइट पे ऑफिशियल डेटा है, मैं कहीं से लेके नहीं बता रहा हूँ, आपको वेबसाइट का स्क्रीनशॉट शेयर कर रहा हूँ। देखिए तो 498 वही है कि फ्लड सेफ्टी वीक कब मनाती है एसडीएमए, तो 1 से 7 जून, 15 से 21 जनवरी जो है अर्थक्वेक सेफ्टी वीक और फ्लड सेफ्टी वीक 1 से 7 जून। ये मैंने आपको बता दिया कि 8 जिले जो हैं सिस्मिक जोन 5 में है, जिसमें मधुबनी और सुपौल कंप्लीटली सिस्मिक जोन 5 में है, तो ये पूछा जा सकता है। 500 देखिए, नॉर्थ बिहार फ्लड प्रोन है और साउथ बिहार ड्राउट प्रोन है। ये आप जानते हैं कि उत्तर बिहार में बाढ़ की समस्या है और दक्षिण बिहार में सुखाड़ की समस्या है। तो इसमें क्या है, उत्तर बिहार का जो जियोग्राफिकल एरिया है टोटल, उसका 73.63% जो है वो फ्लड प्रोन है, वहाँ बाढ़ आने की संभावना रहती है। सौरभ बिहार दमो कोसी को कहते हैं और देखिए दामोदर रिवर को सौरव ऑफ वेस्ट बंगाल कहते हैं, तो ये आप ध्यान में रखेंगे। देखिए इस वीडियो में हम इतने तक देखेंगे, आने वाले वीडियोस में अभी डिफरेंट जो इकोनॉमिक सर्वे का चैप्टर है उसको डिस्कस करेंगे, साथ में बिहार बजट और जो कुछ इंपॉर्टेंट अगर करंट अफेयर्स है सो, नहीं तो बिहार हिस्ट्री, बिहार पॉलिटी और जो वन लाइनर्स है मिसलेनियस सेक्शन से बिहार के, उन सभी को आने वाले दिनों में देखेंगे। एक वीक पहले तक मैं आपको सारी सीरीज खत्म करने की हंड्रेड परसेंट कोशिश करूंगा, ताकि ताकि आपको कंप्लीट वन वीक टाइम मिल जाए इन सभी पीडीएफ्स को दो तीन बार रिवाइज करने के लिए। तब तक इन वीडियोस को दो तीन बार देखिए, आपको ध्यान में जब भी आप फ्री हो अपने रूटीन सोर्सेज से रिवीजन करके तभी इन वीडियोस को देखा कीजिए। All the best, happy revision. Telegram, यहाँ एक चीज़ यहाँ पे रह गया, ये जो मैंने आपको डेटा बताया था वो यहीं से लिया गया था, 73.3% वाला, 63% वाला, तो ये आप ध्यान में रखेंगे। टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। साथ में जितने इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है इकोनॉमी पे, पॉलिटी पे, हिस्ट्री पे, बिहार स्पेशल रिवीजन पे, उन सभी को एक बार आप प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा। Happy revision, all the best. Channel को शेयर कीजिए अगर आपको कंटेंट अच्छा लग रहा हो या मेरा जो अप्रोच है रिवीजन का वो सही लग रहा हो तो। All the best.